नमस्कार दोस्तों, Sharma Technical में आपका स्वागत है। दोस्तों हम आपको आज बताएंगे कि कभी-कभी आपने देखा होगा कि हमारा रिसीवर जो है कहीं पे भी इसको टच करने पे ये करंट देता है बहुत तेज़ से। तो अगर हम इसके प्लग को हम इसमें दोस्तों इसमें इसका एसी प्लग इसमें दे देते हैं और इसको जब ऐसे छूते हैं तो बहुत तेज़ से हमें करंट लगता है। तो दोस्तों वो करंट किस कारण लगता है ये हम आपको आज बताएंगे दोस्तों। दोस्तों करंट मोस्टली जो हमारी सप्लाई प्लेट जो ये होती है, सप्लाई प्लेट जो कि इसके अंदर इस तरीके से लगी रहती है, जो कि कार्ड को हमारा कनेक्शन देती है, जब ये इसमें कोई फॉल्ट आ जाती है दोस्तों तभी ये हमारी करंट उतारा करती है। तो दोस्तों हम ये देखते हैं कि इसमें और कि ये जो हमारा कपलर लगा हुआ है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे इसके कपलर के पास में ये हमारा एक जो पेपर कंडेंसर लगा हुआ है, ये हमारा इसमें एक लगा होता है। तो दोस्तों इसके शॉर्ट हो जाने की वजह से ही ये हमारा जो एसी है कि हमारा एसी जो कि सेकेंडरी में चला जाता है और ये हमारा जो रिसीवर है ये करंट उतारने लगता है दोस्तों। तो हम इसको देख रहे हैं दोस्तों कि हमारा पेपर कंडेंसर देखिए दोस्तों, एक यहाँ पे लगा हुआ है, इसके एक यहाँ पे इसकी लेग लगी हुई है दोस्तों, जो कि ये एक प्लेट है और इसमें इधर का एसी का पार्ट हो गया दोस्तों, और इधर देखिए बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं है, और ये इधर डीसी का पार्ट हो गया, ये प्राइमरी हो गया और ये सेकेंडरी हो गया। और ये प्राइमरी सेकेंडरी दोस्तों सिर्फ जो कि ये ड्राइवर लगा होता है, ये बीच में लगा होता है, जो कि इधर करंट लेने के बाद में इधर तरह तरह के करंट देता है, जैसे कि 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, 24 वोल्ट, इस तरीके के करंट देता है। और इसके अलावा सिर्फ एक ये पेपर कंडेंसर आप जो देख रहे होंगे दोस्तों, ये पेपर कंडेंसर जो है ये इसके एक लेग देखिए हमारी प्राइमरी पे लगी हुई है और दूसरी लेग हमारी सेकेंडरी पे लगी हुई है। तो दोस्तों प्राइमरी की एक लेग हम देखते हैं कि ये देखिए दोस्तों, ये हमारा सीधे जो 450 वोल्ट का कंडेंसर है, इसके निगेटिव पे ये हमारा इस पे एक पिन लगी हुई है पेपर की ये, और दूसरी पिन हमारे इधर जो कि निगेटिव है उस पे ये हमारा ये लगी हुई है। तो दोस्तों हम देखते हैं कि जब ये शॉर्ट हो जाता है दोस्तों तो ये करंट जो है डायरेक्ट इधर को आने लगता है, जिससे और ये हमारा सेकेंडरी, चूँकि ये हमारा सेकेंडरी पोर्शन होता है और ये सेकेंडरी पोर्शन में अर्थ जो दोस्तों आप देख रहे होंगे कि ये जो अर्थ वगैरह ये पूरा इस पे बॉडी पे रहता है। तो अगर दोस्तों अगर ये जब प्लेट ये हमारा जो पेपर है ये जो ख़राब हो जाएगा दोस्तों, तो ये करंट सीधा इधर से इधर को पास करने लगता है और हमारा जो रिसीवर है वो करंट देने लगता है दोस्तों। तो हम इसको किस प्रकार से चेक करते हैं, तो दोस्तों हमारे पास ये एक मल्टीमीटर है और इसको इस तरीके से एक इसकी लेग इस पे पिन रखते हैं और एक पिन इस पे रखते हैं दोस्तों। तो अगर ये ख़राब होगा, चूँकि दोस्तों हमारे पास जो ये प्लेट है ये बिल्कुल ओके है, ओके इसलिए ये जो अगर शॉर्ट होता तो ये दोस्तों ये अगर ये शॉर्ट होता अगर आपस में तो ये हमारा जो है बीप की आवाज़ देता इस तरीके से। इस तरीके से दोस्तों बीप की आवाज़ देता। चूँकि ये बिल्कुल सही है इसलिए कोई भी आवाज़ नहीं देता है। यहाँ इससे ये साबित होता है कि ये शॉर्ट नहीं है। और जिस रिसीवर में हमारा करंट ये एसी जब उतारने लगता है, रिसीवर इसको छूते हैं और हमें करंट लगता है, तो उसको जब हम इस तरीके से चेक करते हैं दोस्तों तो ये बीप की आवाज़ देता है। इस तरीके से ये बीप की आवाज़ देता है और यहाँ पे कुछ ना कुछ रीडिंग बताता है। ये मीटर जो है हमारा कुछ ना कुछ रीडिंग बताता है, जिससे हम जान जाते हैं कि ये हमारा जो है कि शॉर्ट हो गया है। इसको या तो चेंज कर देते हैं। इसको चेंज करने के बाद में दोस्तों ये हमारा कनेक्शन यहाँ से हट जाता है और हमारा जो सेकेंडरी में है ये एसी नहीं हमारा जाता है, सेकेंडरी में एसी नहीं जाता है और जिससे हमें करंट नहीं लगता है। तो दोस्तों ये अगर शॉर्ट हो जाता है या काला हो जाए, यहाँ से फट जाए तो दोस्तों करंट ये हमारा सेकेंडरी में पहुँचाने लगता है और हमारा रिसीवर जो है वो करंट उतारने लगता है। तो दोस्तों इस तरीके से हम इस फॉल्ट को सही कर सकते हैं। तो अगर ये वाला अगर ये ख़राब होता तो हमारा बीप होता है दोस्तों, और इस समय बिल्कुल ओके है इसलिए हमारा ये बीप नहीं हो रहा है। तो दोस्तों यही मेन कमी होती है, अगर हमारा रिसीवर ख़राब मतलब करंट उतारने लगे दोस्तों तो सिर्फ हम इसको ये वाला जो नीला जो कपलर के पास में ये लगा होता है ये इसको दोस्तों चेंज कर देते हैं और ये हमारा रिसीवर करंट उतारना बिल्कुल बंद कर देता है दोस्तों। तो अगर यह जानकारी दोस्तों अगर आपको अच्छी लगे तो इसे प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।